हेलो फ्रेंग्स, मुझ ऐसे आसान टिप्स जिनका इस्तेमाल करके अगर आपने वेट लूस किया है तो उसके बाद भी आप अपनी बॉड़ी को शेप में रख सकते हैं जी हां अक्सर हम वेट लूस तो कर लेते हैं लेकिन अपनी बॉड़ी को मेंटेन करने में काफी सक्षम नहीं हुपाते हैं इसलिए आपको जरूरत है कुछ ऐसे टिप्स की जिससे आप वेट लूस करने के बाद अपनी स्लिमिस को हमेशा बनकरार रख सकें टिप नमबर वन है विटमिन डी वजन कम करने के बाद जो लोग अपनी वजन को नियंतरण में रखना चाहते हैं उन्हें विटमिन डी लेनी की सरा दी जाती है विटेमिन D हमारे मस्तिश के अंदर उर्जा को अफशोशित करने के लिए बहुत अच्छा माना जाता है तो यदि आप भी वज़न कम कर चुके हैं और अपने वज़न को हमेशा नेंतरण में रखना चाहते हैं तो विटेमिन D का आहार ज्यादा से ज्यादा लें नमबर टू है अपने मूड को हमेशा अच्छा बना कर रखें क्योंकि जब भी आपका मूड खराब होगा तो आपकी सोच हमेशा नाकरात्मक हो जाएगी नाकरात्मक सोच का प्रभाव हमारे वज़न पर भी नाकरात्मक ही पढ़ता है जिसकी वज़े से हमारे शरीर का Metapolism प्रभावित होता है और परिणाम सरूप हमारा वजन बढ़ने लगता है इसलिए अपने वेट को मैनेज करने के लिए हमेशा अपने मूड को अच्छा बनाये रखें और अपनी सोच को पॉजिटिव रखें अपने आप पर पूरी तरीके से नियंतरन रखें वजन कम करने के बाद या फिर व्यायाम करने के बाद अच्छा आहार लेने की उर्जा और इच्छा जागरत होती है जो भी काफी सही वाद है यदि आपने वजन कम कर लिया है तो अब आपको जरूरी है कि आप अपने वेट को मैनेज करने के लिए अच्छे से अच्छा आहार लें लेकिन ध्यान रहें कि वो आहार ज्यादा वसा यानि की फैट से भरा हुआ ना हो हमेशा फाइबर से रुक्त आहार खाएं ऐसा करने से आपका पेट भी भरा रहेगा साथ ही साथ वेट मैनेज करने में भी आपको काफी सहायता मिलेगी टिप नंबर 4 है खाने को चबाना ये बात आपने और हमने हजारों बार सुनी है कि अपने खाने को थीक तरीके से चबाना चाहिए ऐसा करने से वो अच्छे तरीके से डैजिस्ट होता है जो कि बिल्कुल सही बात है ये आप अपने मुग के अंदर रखे हुए निवाले को 40 बार तक चबाते हैं तो आप अपनी बोडी को स्लिम रखने में हमेशा सफल हो पाते हैं टिप नंबर 5 प्रकरती के साथ भी कुछ वक्त गुजारी वेट लूस करने के चकर में और व्यायाम या फिर एक्सरसाइज करने के चकर में अपने पूरे टाइम को जिम और घर में ही मत बांधी प्रकरती के साथ भी थोड़ा वक्त गुजारी क्योंकि यदि आप दंगे पैर घास पर चलते हैं सुबह के टाइम हलकी हलकी धूप में या फिर चाँम के टाइम हलकी हलकी हवा के साथ वॉक करते हैं थो यह आपके मस्तिश्क और आपके हर्दे के लिए काफी अच्छा रहता है साथी साथ वॉक करने से आपका वेट भी मैनेच रहता है इसलिए यदि आप अपने वेट को लूज कर चुके हैं और अपने वेट को नियंतरन रखना चाहते हैं तो हमेशे प्रकरती के साथ भी थोड़ा सा वक जरू गुजारिए So friends, ये थे कुछ ऐसे आसान टिप्स जिनका इस्तेमाल करके वेट लूज करने के बाद वेट मिंटेन करना आपके लिए काफी आसान रहेगा इन सारे टिप्स को आजमाईए और अपने व्यूज को हमाई साथ शेर करिए मेरी ब्यूटी और हलसे रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजे